आज हम बात करेंगे dulcoflex tablet के बारे में। हम जानेंगे यह टैबलेट को कब यूज़ किया जाता है, कैसे यूज़ करते हैं, dose क्या होती है, ड्यूरेशन क्या होती है, side effect क्या होते हैं इस टैबलेट के। तो ये सारी बातें हम इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, जिससे संपूर्ण जानकारी आपको dulcoflex tablet के बारे में मिल सके। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश प्रजापति, आप देख रहे हैं drx Rajesh health pharma. सबसे पहले मैं आपको बता दूं, dulcoflex tablet का जो कंटेंट है वो bisacodyl है, जो कि constipation के लिए यूज़ किया जाता है। जब हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम सही से काम नहीं करता और फ्रेश होने में प्रॉब्लम होती है या फिर ज़ोर लगाना पड़ता है, तो उस सिचुएशन को constipation या कब्ज कहा जाता है। तो आपने देखा होगा कई बार डल्कोफ्लेक्स का टीवी पे भी ऐड आता है और ये हर जगह अवेलेबल है और ये एक लैक्सेटिव है। अब हम बात करते हैं कि इसका यूज़ कहाँ कहाँ पे और किस किस कंडीशन में किया जा सकता है। तो क्रॉनिक कब्ज, अगर बहुत लंबे समय से कब्ज हो रहा हो या दो चार दिन से कब्ज हो रहा हो, तो वहाँ पे इस टैबलेट को यूज़ किया जाता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट इस टैबलेट से मिलता है। दूसरा, सर्जरी हुई है किसी महिला की डिलीवरी के दौरान, तो क्या होता है, आंतों के अंदर फिटस चिपक जाता है, स्टूल चिपक के रह जाता है और वो निकल नहीं पाता और वो सड़ता रहता है, तो उसके लिए भी dulcoflex tablet देके और उसको ठीक किया जाता है। तो अब ये टैबलेट काम कैसे करता है हमारी बॉडी में, इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे समझेंगे। तो देखिए, जब हमारी आंतों के अंदर पानी की कमी होगी तो जो हमारा फिकस है, जो मल है, वो ड्राई हो जाता है, सूख जाता है, आंतों में चिपक के वहीं रह जाता है। तो इसकी मेन वजह क्या होगी कि पानी की कमी होने के कारण वो सूख जाता है और वो निकल नहीं पाता, पास नहीं हो पाता। तो ऐसी सिचुएशन को बोलते हैं कब्ज या constipation. देखिए, dulcoflex tablet काम कैसे करती है, तो ये पानी को एब्जॉर्ब करती है लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत को, और फिर फ्रेश आउट करती है, जिससे ये जो मल है वो निकल जाता है। लार्ज इंटेस्टाइन को स्टिमुलेट करता है, तो उससे क्या होता है, वहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट्स पानी की कमी को पूरा कर देते हैं। अब हम dulcoflex tablet के contraindication की बात करें कि कौन-कौन से ऐसे वो व्यक्ति हैं जिनको dulcoflex tablet नहीं दिया जाता। तो अगर किसी व्यक्ति को डायरिया हुआ है तो उन्हें dulcoflex tablet नहीं दिया जाएगा। किसी को डिहाइड्रेशन हुआ है, मतलब शरीर में पानी की कमी हुई है, तो उन्हें dulcoflex tablet नहीं दिया जाएगा, उन्हें इन्फ्यूज़न चढ़ाया जाएगा, उससे जो डिहाइड्रेशन हुआ है, पानी की कमी हुई है, वो पूरी हो जाएगी। अगर इसके side effect की बात करें कि dulcoflex tablet से अगर किसी व्यक्ति को side effect होते हैं तो वो क्या-क्या side effect हो सकते हैं। तो अगर किसी व्यक्ति को bisacodyl से एलर्जी है तो उसे उल्टी हो सकती है, दस्त हो सकते हैं, एब्डोमिनल पेन हो सकते हैं। तो ये इसके कुछ कॉमन side effect होते हैं। dose की बात किया जाए तो 10 साल से नीचे के बच्चों को नहीं देना है, 10 साल से ऊपर किसी को भी दिया जा सकता है। डिपेंड करता है कि उसकी constipation की सीवियरिटी क्या है। अगर कम है तो 5 एम जी दिया जा सकता है और ज़्यादा है तो 10 एम जी दे सकते हैं। ये रात के टाइम सोते समय बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। अगर आप खाना खाने के आधे घंटे पहले इसे खा के सोते हैं तो ये बॉडी में बहुत ही अच्छा काम करता है। तो ये था डल्कोफ्लेक्स। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और आपने अभी तक अपने YouTube channel drx Rajesh health pharma को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से सब्सक्राइब कर लें। So thanks for watching this video.